हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे चैनल पे। आज का वीडियो जो है वो nursing officer AIIMS के लिए है। तो आप इस वीडियो में देखेंगे कि क्वालिफिकेशंस क्या क्या चाहिए, वेतनमान किस तरह का रहेगा, स्वास्थ्य योगदान क्या रहेगा, संतान के लिए क्या क्या चीज़ें मिलती है, छुट्टी नियमावली इसमें किस प्रकार रहेगी। अगर आप एल टी सी लेके घर जा रहे हैं तो इसमें जो छुट्टी रियायत है वो किस प्रकार रहने वाली है, वेतन वृद्धि किस प्रकार से होती है, ड्यूटी क्या रहेगी, ये job profile किस प्रकार की है और पदोन्नति जैसे दस टॉपिक जो है इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे। आ, तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आप इस वीडियो में पूरे अंत तक बने रहेंगे। चलिए शुरू करते हैं। ये जो पोस्ट है ये nursing officer के लिए है। क्वालिफिकेशन जो है इनके लिए B S C honours nursing, B S C nursing from an Indian nursing council, state nursing council, recognise institute और यूनिवर्सिटी, यानी कि आपकी बी एस सी होनी चाहिए। और बी एस सी आप ऑनर्स में करें या पोस्ट सर्टिफिकेट, दोनों में ही ये जो है वो एक इंडियन रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी और इंस्टीट्यूट से होनी चाहिए। Diploma in general nursing midwifery from an Indian nursing council, state nursing council, recognise institute, board और council, registered as nurses and midwife in state Indian Nursing Council, two years experience in a minimum fifty bedded hospital after acquiring the educational qualification mentioned above as applicable for all participating A I M S. यानी कि आपको जो है वो टू इयर्स आप डिप्लोमा भी अगर आपने कर रखा है तो ये भी एक उसमें दिया हुआ है कि किस तरह का इंडियन नर्सिंग काउंसिल स्टेट और उससे रिकॉग्नाइज होना चाहिए, उससे उसमें रजिस्टर्ड होना चाहिए। और टू इयर्स का जो एक्सपीरियंस है वो भी चाहिए। फिफ्टी बेडेड हॉस्पिटल में ये एक्सपीरियंस आपका मांगा गया है। योग्यता जो है B S C honours nursing, B S C भारतीय नर्सिंग काउंसिल, राज्य नर्सिंग या काउंसिल से मान्यता प्राप्त संस्थान या विश्वविद्यालय से नर्सिंग होनी चाहिए। B S C post certificate, post basic B S C भारतीय नर्सिंग परिषद, राज्य नर्सिंग परिषद से मान्यता प्राप्त संस्थान, विश्वविद्यालय से नर्सिंग या रा, राज्य भारतीय नर्सिंग परिषद में नर्स और मिडवाइफ के रूप में पंजीकृत। भारतीय नर्सिंग काउंसिल, राज्य नर्सिंग काउंसिल से मान्यता प्राप्त संस्थान, बोर्ड या काउंसिल से जनरल नर्सिंग मिडवाइफरी में डिप्लोमा, राज्य भारतीय नर्सिंग परिषद में नर्स और मिडवाइफ के रूप में पंजीकृत। सभी भाग लेने वाले AIIMS के लिए लागू उपरोक्त शैक्षणिक योग्यता प्राप्त करने के बाद न्यूनतम पचास बिस्तरों वाले अस्पताल में दो साल का अनुभव होना चाहिए। ये जो है ये आपके लिए क्वालिफिकेशंस दी गई है। अगर आप AIIMS में nursing के लिए जाना चाहते हैं या इस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो ये जो क्वालिफिकेशन है ये मैंडेटरी है, इनमें से आपके पास ये सब होना चाहिए। फिर जो दिया है वो वेतनमान दिया है, तो मूल वेतन जो है बेसिक पे जो है वो चवालीस हज़ार नौ सौ रुपये है और महंगाई भत्ता जो डी ए है वो आज के हिसाब से देखा जाए फोर्टी सिक्स परसेंट मिल रहा है, यानी कि चवालीस हज़ार नौ सौ का आपको जो डी ए मिलेगा वो बीस हज़ार छः सौ चौपन रुपये मिलेगा। एक वर्ष में दो बार जो है वो डी ए बढ़ता है। वाहन भत्ता यानी कि टी ए जो है वो आपका अठारह सौ रुपये होगा। परिवहन महंगाई भत्ता डी ए और टी ए जो है वो आठ सौ अट्ठाईस रुपये है। ये जो है वो जो हाल की डेट है ये उससे उसका निकाला गया ये डेटा है। फिर जो है मकान किराया जिसे एच आर ए कहते हैं ये बारह हज़ार एक सौ तेईस रुपये है। तो ये जो है ये आपकी सिटी पर डिपेंड करता है कि आपको ज्वाइनिंग के बाद में आपको कौन सी सिटी, कौन सी AIIMS मिली है, वो AIIMS कौन सी सिटी में है। तो एक्स वाई जेड जो है ये सिटीज़ कैटेगरी है। एक्स सिटी में जो है उनको ट्वेंटी सेवन परसेंट मिलेगा, वाई सिटी में जो है उनको एटीन परसेंट मिलेगा और जेड सिटी में जो है वो उनको नाइन परसेंट मिलेगा। ये आपका जो है वो बेसिक सैलरी पे कैलकुलेट होगा। nursing भत्ता, nursing अलाउंसेस जो है वो सात हज़ार दो सौ रुपये मिल रहे हैं। यूनिफॉर्म अलाउंसेस वर्दी भत्ता जो है वो अट्ठारह सौ रुपये प्रति माह मिलेगा। तो ये जो है ये आपकी जो ग्रोस सैलरी है वो eighty nine thousand three zero five rupees है। ये आपका जो ग्रोस सैलरी है वो है। इसमें डिडक्शंस भी होते हैं अकॉर्डिंग टू गवर्नमेंट रूल्स, तो ये उसके अकॉर्डिंग जो है वो आपका डिडक्शन भी होगा। स्वास्थ्य योगदान, तो AIIMS के जो मिल रहे हैं स्वास्थ्य योगदान वो है माता पिता और अठारह वर्ष से छोटा भाई बहन जो आप पर निर्भर हो तो उनका जो इलाज है वो बिल्कुल फ्री होगा। उनके लिए आपको कुछ भी पे करना नहीं रहेगा, उनकी जो बिलिंग है वो ज़ीरो बिलिंग होती है। फिर आपके बच्चों के लिए, संतान के लिए संतान शिक्षा भत्ता दिया जाता है। ये जो है वो बाईस सौ पचास रुपये प्रति माह दिया जाता है। और अगर मान लीजिए आप अपने बच्चे को हॉस्टल में पढ़ा रहे हैं तो इनके लिए जो है वो छात्रावास सब्सिडी दी जाती है। ये जो है ये छः हज़ार सात सौ पचास रुपये प्रति माह मिलता है। तो आप इसमें देख सकते हैं कि एक साल में कितना इसका कैलकुलेशन हो रहा है, ये आपको दिया जाएगा। इसके लिए एक जो है वो लिमिट ये है कि बच्चों की जो आयु सीमा है वो बीस वर्ष से कम होनी चाहिए या बारहवीं तक का जो है वो आपको एजुकेशन, इतने रुपए की जो एजुकेशन है वो दी जाती है। तो ये जो है ये मैंडेटरी है कि या तो बच्चा जो है वो बीस साल से कम का होगा या ट्वेल्थ तक की एजुकेशन उसकी AIIMS के द्वारा इतने पैसों में करवाई जाएगी।
फिर जो है छुट्टी नियमावली, फर्स्ट ऑफ ऑल तो छुट्टी जो है वो आपका राइट नहीं है, छुट्टी कभी भी आपका अधिकार नहीं है, ये आपको दिया जाता है। जिसमें अर्जित अवकाश जो है ई एल वो आपको तीस दिनों की मिलेगी। आकस्मिक अवकाश जो है सी एल वो आठ दिनों का मिलेगा। प्रतिबंधित अवकाश आर एच जो है वो आपको वो दो दिन मिलेगा। तो जो है ये कैलकुलेट करने पे फोर्टी इसका आ रहा है कि आपको जो है वो फोर्टी छुट्टी जो है फोर्टी डेज़ की छुट्टी वो मिलती है। इसके अलावा भी AIIMS में जो है वो आपकी छुट्टी रहेगी, बट वो आपकी ड्यूटी के अकॉर्डिंग रहेगी कि आपकी ड्यूटी कौन सी रहेगी, शिफ्ट रहेगी, जनरल रहेगी। अगर जनरल ड्यूटी है तो उसमें आपको जो भी गवर्नमेंट हॉलीडेज़ आते हैं उन पे छुट्टी मिल जाती है, और अगर आप शिफ्ट ड्यूटी कर रहे हैं तो उस रोस्टर के अकॉर्डिंग आपकी छुट्टी जो है वो डिसाइड होती है। वीडियो में आगे दिया हुआ है कि किस प्रकार आपका रोस्टर बनता है तो किस प्रकार आपकी छुट्टियां भी निर्धारित होगी। अधिकतर यही छुट्टियां प्रयोग में ली जाती है जो अभी हमने पहले जो स्लाइड में देखा था कि ई एल सी एल जो है वही प्रयोग में ली जाती है। बाकी और भी बहुत सारी छुट्टियां होती हैं। छुट्टी यात्रा रियायत, यानी कि अगर आप अपने घर जा रहे हैं, आप अपने निवास स्थान पर जा रहे हैं तो AIIMS आपको क्या फैसिलिटी दे रहा है। एक वर्ष में एक बार आप अपने कार्य क्षेत्र से निवास स्थान के लिए एल टी सी ले सकते हैं। इसमें आपको थ्री टायर ए सी का किराया एल टी सी के माध्यम से आपको मिलेगा। सो, इसमें वैसे जो है वो टू टायर का किराया भी मिलता है। वेतनमान जो है आपका वो एक वर्ष में एक बार आपका वेतनमान बढ़ाया जाएगा। ये वेतनमान जो है ये वेतनमान आपकी जो बेसिक पर बढ़ता है, टोटल सैलरी पे नहीं बढ़ता बल्कि ये बेसिक पे बढ़ता है। जैसे कि चवालीस हज़ार नौ सौ है सैलरी, तो उस पर जब वेतनमान बढ़ेगा तो फिर छियालीस हज़ार दो सौ, सैंतालीस हज़ार छः सौ, उनपचास हज़ार, पचास हज़ार पाँच सौ, बावन हज़ार, इस प्रकार से जो है ये आपकी बढ़ोतरी रहेगी। ड्यूटी जो है वो मैं अभी आपसे जैसे छुट्टी आपका अधिकार नहीं है उस स्लाइड में जिस तरह से बता रही थी, तो ये जो ड्यूटी है इसमें यहाँ दिया गया है। जनरल शिफ्ट जो होती है वो आठ घंटों की ड्यूटी रहेगी। आ, सिर्फ जनरल शिफ्ट के बारे में यहाँ दिया है। जनरल शिफ्ट जो है वो आठ घंटों की आपकी ड्यूटी रहेगी। शनिवार को आपको हाफ डे मिलेगा, यानी कि हाफ डे ड्यूटी रहेगी। रविवार को जो अवकाश होता है वो मिलेगा, और राजकीय अवकाश, ये जो है वो आपको ड्यूटी के जो दौरान छुट्टियाँ मिलती है ये वो छुट्टियाँ हैं। और जो शिफ्ट ड्यूटी करते हैं तो दिन की अगर आप ड्यूटी कर रहे हैं तो ये जो है वो दिन में छः छः घंटे की ड्यूटी रहेगी, इवनिंग और मॉर्निंग। और जो नाइट ड्यूटी होती है वो बारह घंटे की रहती है। इसमें जो है आपको आठ दिनों का अवकाश मिलता है, हर महीने आपको ये आठ दिनों का अवकाश दिया जाएगा।
AIIMS में जो आप nursing officer है तो इनकी जो job profile है वो किस तरह की है। इसमें जो है वो डायरेक्ट पेशेंट्स केयर है। तो इसमें कुछ पॉइंट्स बनाए गए हैं, देखते हैं हम क्या क्या पॉइंट्स हैं। पहला जो पॉइंट है admission and discharge of the patient. ये जो है ये आपके job profile के अंदर आएगा कि पेशेंट का एडमिशन और डिस्चार्ज आप करेंगे। To maintain the personal hygiene of the patients including bathing, care of mouth, back, nails, hair et cetera, care of pressure points as needed, to assist the patient in elimination, offering and removing the bed pans and urinal, bed making, assist in feeding the weak and debilitated patients, uh, writing on diet sheets, supervisions and distributions of diets, assistance in physiotherapy, ambulation and rehabilitations, carry out patients teaching and demonstration according to the needed, counseling the patients and relatives, care of the dying and dead, ये पेशेंट्स को आपको केयर करनी पड़ेगी। Administration of medicines and injections to the patients, assist in administration of intravenous injections, infusion and transfusions, observing, recording and reporting of vital signs, example T P R and blood pressures, carry out technical procedures such as nasogastric intubation, gastric gavage and lavage, uh, lavage, oxygen therapy, dressing and irrigation, enema, catheterization, hot and cold application, suction, et cetera. Collecting, labeling and dispatch of specimens, preparation for and um, preparation for and assistance in clinical tests and medical surgical procedures, urine testing for sugar and albumin, observation, recording and reporting of all uh, procedures and tests, escorting serious patients to and from the department ward and investigations. Ward management, ये आपको पेशेंट जो पिछली जो स्लाइड थी जितने पॉइंट्स थे वो पेशेंट के रिलेटेड थे। अब जो पॉइंट्स जो है वो वार्ड मैनेज के रिलेटेड है। वार्ड मैनेजमेंट भी जो है वो nursing ऑफिसर्स जो nursing अधिकारी है उन्हीं का कार्य है। तो जिसमें पहला जो है handing over and taking over charges of patients and ward inventory in each shift, maintenance of therapeutic environment in the ward, keeping the ward clean and tidy, routine care and cleaning of dressing trolleys, cupboard, apparatus, uh, Macintosh, et cetera, care of clean and soiled linen, Disinfection of linen, beds, floor and bed pans and fumigation of room et cetera. Preparation for uh, preparation of rooms, trolleys and sets of procedures, preparation of surgical supplies, maintaining interpersonal relationship with patients, relatives and health team member, orientation of new staff students, demonstration and guidance to student nurses, participation in staff education and staff meetings, participation in professional activities, demonstration and supervision of domestic staff, report about the medico legal cases if any admitted in the ward to keep the senior nursing officers inform informed to the inform of the happening in the ward like fire, absconding patients, theft, et cetera. Any other duty that may be assigned by sister grade first from time to time. ये जो है, ये इसका जो पी पी टी है वो हिंदी में भी बनाया गया है। ये आपके कार्य दिए गए थे, तो इसमें जो है वो दो तरह के कार्य दिए गए थे कि आप मरीज की किस तरह से, पेशेंट की किस तरह से देखभाल करेंगे, आपके क्या क्या पॉइंट्स रहेंगे, आपको उन पॉइंट्स का ध्यान रखना है। और वार्ड मैनेजमेंट का जो है वो वार्ड मैनेजमेंट जो भी है वो नर्सिंग स्टाफ के हाथ में ही रहता है, उन्हीं के द्वारा जो है वो मैनेजमेंट किया जाता है। तो इसमें हिंदी में भी बताया गया है कि प्रत्येक रोगी की आप देखभाल करेंगे, उसके लिए पॉइंट्स है। हमारा पहला पॉइंट दिया गया है इसमें मरीजों का प्रवेश और छुट्टी, ये कार्य जो है वो नर्सिंग ऑफिसर्स के द्वारा ही उनकी शीट्स जो है वो तैयार की जाती है। रोगियों की व्यक्तिगत स्वच्छता बनाए रखना, जिसमें स्नान, मुंह, पीठ, नाखून, बाल आदि की देखभाल शामिल है। आवश्यकता अनुसार दबाव बिंदुओं की देखभाल, रोगी को बेड पेन और यूरिनल को हटाने, चढ़ाने, हटाने में सहायता करना, बिस्तर बनाना, कमज़ोर और दुर्बल रोगियों को भोजन कराने में सहायता करें, आहार पत्रक का लेखन, आहार का पर्यवेक्षण और वितरण, फिजियोथेरेपी, एम्बुलेशन और पुनर्वास में सहायता करें, रोगी को आवश्यकता अनुसार शिक्षण एवं प्रदर्शन करना, रोगियों और रिश्तेदारों को परामर्श देना, मरने वालों और मृतकों की देखभाल, रोगियों को दवाएं और इंजेक्शन देना, अंतःशिरा इंजेक्शन, जल सेक और आधान के प्रशासन में सहायता करना, टी पी आर और रक्तचाप जैसे महत्वपूर्ण संकेतकों का अवलोकन, रिकॉर्डिंग और रिपोर्टिंग। तकनीकी प्रक्रियाओं को पूरा करें जैसे नासोगैस्ट्रिक इंटूबेशन, गैस्ट्रिक गेवेज और लेवेज, ऑक्सीजन थेरेपी, ड्रेसिंग और सिंचाई, एनिमा, कैथेटराइजेशन, गर्म और ठंडे अनुप्रयोग, संक्शन आदि।
नमूनों का संग्रहण करना, लेबलिंग करना, प्रेषण करना, नैदानिक परीक्षणों और चिकित्सा शल्य चिकित्सा प्रक्रियाओं के लिए तैयारी और सहायता करना, शुगर और एल्बुमिन के लिए मूत्र परीक्षण करना, सभी प्रक्रियाओं और परीक्षणों का अवलोकन करना, रिकॉर्डिंग और रिपोर्टिंग करना, गंभीर रोगियों को जांच के लिए विभाग वार्ड तक ले जाना। और जो सेकंड पॉइंट जो है मेजर, आपको दो चीज़ें करनी थी, उसमें से आपने जो फर्स्ट था वो मरीज़ की देखभाल के लिए था, जो दूसरा है वो वार्ड मैनेजमेंट के लिए है। तो इसमें जो पहला है, प्रत्येक पाली में मरीज और वार्ड सूची को सौंपना और कार्यभार संभालना, वार्ड में चिकित्सीय वातावरण का रखरखाव, वार्ड को साफ सुथरा रखना, ड्रेसिंग ट्रॉलियों, अलमारी उपकरण, मैकिंटोश आदि की नियमित देखभाल और सफाई करना, साफ और गंदे लिनन की देखभाल करना, लिनन बिस्तर, फर्श और बेडपैन का कीटाणु शोधन और कमरों आदि का धूमन, प्रक्रियाओं के लिए कमरे, ट्रॉलियों और सेट की तैयारी, सर्जिकल आपूर्ति की तैयारी, मरीज, रिश्तेदारों और स्वास्थ्य टीम के सदस्यों के साथ पारस्परिक संबंध बनाए रखना, नए स्टाफ छात्रों का अभिमुखीकरण करना, छात्र नर्सों को प्रदर्शन एवं मार्गदर्शन करना, स्टाफ शिक्षा, स्टाफ बैठकों में भागीदारी लेना, व्यावसायिक गतिविधियों में भागीदारी लेना, घरेलू कर्मचारियों का प्रदर्शन एवं पर्यवेक्षण करना, यदि वार्ड में कोई चिकित्सीय कानूनी मामला भर्ती है तो उसके बारे में रिपोर्ट तैयार करना, वरिष्ठ नर्सिंग अधिकारी को वार्ड में होने वाली घटनाओं जैसे कि आग, मरीज के भागने, चोरी आदि के बारे में सूचित करना। कोई अन्य कर्तव्य जो समय समय पर सिस्टर ग्रेड वन द्वारा सौंपा जा सकता है उसे पूरा करना भी एक nursing officer की जो है वो ड्यूटी रहती है। इन शॉर्ट, अगर आपसे आपको ड्यूटी दी गई है कि आप वार्ड में रहेंगे तो आपका जो है जितने भी देर आपकी जो भी ड्यूटी रहती है, फिर वो चाहे जनरल ड्यूटी हो या शिफ्ट ड्यूटी हो, उस टाइम आपकी जो लाइबिलिटी है वो पूरी तरह से पेशेंट की केयर करना और वार्ड को मैनेजमेंट करने की है। आपके लिए ये पॉइंट्स तैयार किए गए हैं कि किस तरह से आपकी जो है वो आ, तो ये सारे आपकी जो है वो ड्यूटीज़ दी हुई थी, मेजर ड्यूटीज़ थी। ये आपको कंपलसरी और पूरी निष्ठा से ये कार्य करना है, क्योंकि यहाँ जो है वो आपको गवर्नमेंट इसी चीज़ के लिए आपकी जो ड्यूटी लगाई जाएगी। सो ये सब आपको ध्यान रखना है आपकी ड्यूटी के दौरान। जो अब आपका जो प्रमोशन है तो वो इस तरह से रहेगा। nursing officer nursing officer से जो आपका प्रमोशन होगा वो सीनियर nursing officer में होगा। उसके बाद में आपका सीनियर nursing officer से असिस्टेंट नर्सिंग सुपरिटेंडेंट में होगा। फिर असिस्टेंट नर्सिंग सुपरिटेंडेंट से डेप्यूटी नर्सिंग सुपरिटेंडेंट में होगा। उसके बाद डेप्यूटी नर्सिंग सुपरिटेंडेंट से नर्सिंग सुपरिटेंडेंट बनेंगे और उसके बाद में आप चीफ nursing officer बनेंगे। ये आपका जो है ये पदोन्नति रहेगा कि किस तरह से आपकी जो है आ, जितने भी ड्यूरेशन है, जितना भी गवर्नमेंट ने इस ड्यूरेशन को रखा है, उस ड्यूरेशन के दौरान आपकी जो है ये प्रमोशन होने वाला है। सो ये वीडियो ये इसमें जो है ये हिंदी में भी इस वीडियो में बनाया गया है। जैसे नर्सिंग अधिकारी, नर्सिंग अधिकारी से आप वरिष्ठ नर्सिंग अधिकारी बनेंगे, वरिष्ठ नर्सिंग अधिकारी से आप सहायक नर्सिंग अधीक्षक, फिर उसके बाद डिप्टी नर्सिंग अधीक्षक, फिर नर्सिंग अधीक्षक और मुख्य नर्सिंग अधिकारी बनेंगे। ये पूरा इसमें दिया है डिटेल। तो मैं उम्मीद कर रही हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया है। सो मेरे चैनल से जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मैं आप लोगों के लिए ऐसे ही वीडियोस और लाती रहूँगी, वो चाहे पुराने पेपर से हो या किसी भी पोस्ट से रिलेटेड वीडियो हो कि उन आपको क्या क्या उसमें क्वालिफिकेशन चाहिए, किस तरह से आपका job profile रहेगा। कोई भी कंफ्यूजन है तो आप इसमें आप वीडियो में कमेंट कर सकते हैं। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरे वीडियोस बहुत पसंद आ रहे होंगे। सो, मेरे चैनल को please like, share and subscribe करिएगा। Bye, thank you.